परिचय। तेजस अपने माता-पिता के साथ रिटेल स्टोर से सामान खरीद रहा है। वह अपने लिए एक जोड़ी जीन्स, एक जैकेट और एक गर्म शर्ट पसंद करता है, जबकि उसके पिता अपने लिए एक कोट पसंद करते हैं। जब वे इस सभी सामान को नगद यानी कैश काउंटर पर देते हैं तो कैशियर उन्हें एक बिल देता है। तेजस के पिता वह बिल रख लेते हैं और उसका भुगतान करते हैं। जब वे घर पहुँचते हैं तो तेजस अपने पिता से बिल के बारे में पूछता है, क्योंकि वह बिल में लिखे हुए सभी विवरण को जानने के लिए उत्सुक है। बच्चों, आओ जानते हैं कि बिल कैसे बनाया जाता है। आओ सीखें। रुपयों को परिवर्तित करके तथा बिना परिवर्तित किए जोड़ना। रुपयों को परिवर्तित करके तथा बिना परिवर्तित किए घटाना। बिल बनाना। मुद्रा के तथ्य। भारतीय मुद्रा को रुपया नाम से जाना जाता है। रुपया शब्द संस्कृत भाषा के रुपया शब्द से बना है, जो कि प्राचीन भारत में प्रचलित मुद्रांकित सिक्कों को दर्शाता था। भारतीय रुपए को रुपया चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है। भारतीय मुद्रा सिक्कों और नोटों से बनी है, जो कि बैंक नोट कहलाते हैं। सिक्के भारत सरकार द्वारा ढाले जाते हैं, जबकि बैंक नोट भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई द्वारा जारी किए जाते हैं। परिवर्तन करके जोड़ना। आप जानते हैं कि एक रुपया एक सौ पैसों के बराबर होता है। इसका अर्थ है कि दो रुपए दो सौ पैसों के बराबर होते हैं। तीन रुपए तीन सौ पैसों के बराबर होते हैं। चार रुपए चार सौ पैसों के बराबर होते हैं और पाँच रुपए पाँच सौ पैसों के बराबर होते हैं। इसलिए एक रुपए पच्चीस पैसे, सौ पैसे और पच्चीस पैसे अर्थात एक सौ पच्चीस पैसों के बराबर होते हैं। इसी तरह एक रुपए पचास पैसे एक सौ पचास पैसों के बराबर होते हैं।
एक रुपए पिछहत्तर पैसे एक सौ पिछहत्तर पैसों के बराबर होते हैं और दो रुपए पिछहत्तर पैसे दो सौ पिछहत्तर पैसों के बराबर हैं। इसलिए दो रुपए पिछहत्तर पैसे दो सौ पिछहत्तर पैसों के बराबर होते हैं। इस परिवर्तन के आधार पर चलो अब धन का जोड़ करते हैं। आओ हम दो रुपए पचास पैसे और तीन रुपए पचास पैसे को जोड़ते हैं। दो रुपए पचास पैसे दो सौ पचास पैसों के बराबर होते हैं। तीन रुपए पचास पैसे तीन सौ पचास पैसों के बराबर होते हैं। इसलिए हम दो सौ पचास और तीन सौ पचास पैसों को जोड़ते हैं, जो जोड़ने पर छह सौ पैसे होता है। अब हम चार रुपए पच्चीस पैसे और पाँच रुपए को जोड़ते हैं। चार रुपए पच्चीस पैसे चार सौ पच्चीस पैसों के बराबर होते हैं। पाँच रुपए पाँच सौ पैसों के बराबर होते हैं। इसलिए जब हम 425 और 500 पैसों को जोड़ते हैं तो जोड़ 925 पैसे होता है। परिवर्तन किए बिना जोड़ना। हम 25 पैसों को 25 पैसे लिख सकते हैं। उसी प्रकार हम 50 पैसों को 50 पैसे लिख सकते हैं और पिछहत्तर पैसों को पिछहत्तर पैसे लिख सकते हैं। हम एक रुपए को एक लिख सकते हैं। उसी प्रकार से दो रुपयों को रुपए दो लिखा जा सकता है। तीन रुपयों को रुपए तीन लिख सकते हैं। चार रुपयों को रुपए चार लिख सकते हैं तथा इसी प्रकार आगे बढ़ सकते हैं। अब हम लिख सकते हैं एक रुपए पच्चीस पैसों को रुपए एक दशमलव दो पाँच पैसे लिखा जा सकता है। दो रुपए पचास पैसों को रुपए दो दशमलव पाँच शून्य पैसे लिखा जा सकता है। तीन रुपए पिछहत्तर पैसों को रुपए तीन दशमलव सात पाँच पैसे लिखा जा सकता है और दस रुपए दस पैसों को रुपए दस दशमलव एक शून्य पैसे लिख सकते हैं। चलो, अब हम धन को परिवर्तित किए बिना जोड़ते हैं।
आओ छह रुपये पच्चीस पैसे और दो रुपये पचास पैसों को जोड़ते हैं। सबसे पहले छह रुपये पच्चीस पैसों को रुपए छह दशमलव दो पाँच पैसे लिखते हैं। इसके ठीक नीचे दो रुपये पचास पैसों को रुपए दो दशमलव पाँच शून्य पैसे के रूप में इस प्रकार से लिखते हैं कि रुपए वाला भाग रुपए वाले कॉलम तथा पैसा वाला भाग पैसे वाले कॉलम के नीचे आए। पहला चरण, पैसे के कॉलम वाली संख्याओं को जोड़ते हैं। 25 जमा पचास बराबर है पिछहत्तर के। पैसे वाले कॉलम में पिछहत्तर लिखते हैं। दूसरा चरण, रुपए के कॉलम वाली संख्याओं को जोड़ते हैं। छह जमा दो बराबर है आठ के। रुपए वाले कॉलम में आठ लिखते हैं। जोड़ का परिणाम आठ रुपए पिछहत्तर पैसे है। एक अन्य उदाहरण लेते हैं। पैंतालीस रुपए पचास पैसे और बीस रुपए पचास पैसों को जोड़ते हैं। पहला चरण, आओ खेलें। ध्यानपूर्वक प्रश्नों को पढ़ें तथा सही विकल्प को उठाकर उसके संगत स्थान पर रखें। परिवर्तन करके घटाना। रवीना की माँ ने उसे जेब खर्च के लिए नौ रुपए पचास पैसे दिए। उसने पाँच रुपए पचास पैसे की टॉफियाँ खरीद लीं। अब जेब खर्च के लिए उसके पास कुल कितने रुपए बचे? नौ रुपए पचास पैसे का अर्थ है नौ सौ पचास पैसे और पाँच रुपए पचास पैसे का अर्थ है पाँच सौ पचास पैसे। पाँच सौ पचास पैसों को नौ सौ पचास पैसों के नीचे लिखते हैं। अब शून्य में से शून्य घटाने पर शून्य ही शेष बचता है। शून्य शून्य वाले कॉलम में शून्य को लिखते हैं। पाँच में से पाँच को घटाने पर शून्य प्राप्त होता है। पाँच पाँच वाले कॉलम में शून्य को लिखते हैं। नौ में से पाँच को घटाने पर चार प्राप्त होता है। नौ पाँच वाले कॉलम में चार को लिखते हैं। इसलिए रवीना के पास कुल चार सौ पैसे अर्थात चार रुपए बचे हैं।
परिवर्तन किए बिना घटाना। चलो, अब हम ये सीखते हैं कि आठ रुपए पिछहत्तर पैसे में से पाँच रुपए पच्चीस पैसों को कैसे घटाते हैं। पहला चरण। यहाँ ध्यान दें। आठ रुपए पिछहत्तर पैसे को रुपए आठ दशमलव सात पाँच पैसे लिखा जा सकता है। दूसरा चरण। इसके बाद पाँच रुपए पच्चीस पैसे को रुपए पाँच दशमलव दो पाँच पैसे के रूप में इस प्रकार से लिखते हैं कि रुपए वाला भाग रुपए वाले कॉलम तथा पैसे वाला भाग पैसे वाले कॉलम के नीचे आए। पिछहत्तर में से पच्चीस को घटाने पर पचास शेष बचता है। तीसरा चरण। पैसे वाले कॉलम में पचास लिखते हैं। आठ में से पाँच को घटाने पर तीन प्राप्त होता है। रुपए वाले कॉलम में तीन लिखते हैं। अतः उत्तर तीन रुपए पचास पैसे होगा। आओ खेलें। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा सही उत्तर का चयन करें। बिल। आप जानते हैं कि बिल क्या होता है? बिल कागज़ का एक ऐसा टुकड़ा होता है जिसमें किसी दुकान से आपके द्वारा खरीदे गए सामान का सारा विवरण होता है। इस विवरण के अंतर्गत खरीदे गए सामान का नाम, उसका मूल्य तथा कुल मूल्य दिया होता है। बिल बनाना। आओ, अब हम सीखते हैं कि बिल कैसे बनाते हैं। रमिता ने दो पेंसिलें, दो टॉफियाँ, एक गेंद और एक किताब खरीदी। रमिता के लिए एक बिल बनाते हैं। पहला चरण। सबसे पहले हम चार कॉलम बनाते हैं, जिसके अंतर्गत वस्तु, प्रति वस्तु मूल्य, रुपए और पैसे लिखते हैं। दूसरा चरण। वस्तु वाले कॉलम के नीचे विभिन्न वस्तुओं के नाम लिखते हैं। तीसरा चरण। प्रति वस्तु मूल्य वाले कॉलम के नीचे पेंसिल, टॉफी, गेंद और किताब के सामने दो रुपए, एक रुपए पच्चीस पैसे, पाँच रुपए और दस रुपए लिखते हैं।
चौथा चरण। दो पेंसिलों का मूल्य चार रुपए है, इसलिए रुपए वाले कॉलम में चार लिखते हैं तथा पैसे वाले कॉलम में शून्य शून्य लिखते हैं। दो टॉफियों का मूल्य दो रुपए पचास पैसे है, इसलिए रुपए वाले कॉलम में दो और पैसे वाले कॉलम में पचास लिखते हैं। एक गेंद का मूल्य पाँच रुपए है, इसलिए रुपए वाले कॉलम में पाँच और पैसे वाले कॉलम में शून्य शून्य लिखते हैं। एक किताब का मूल्य दस रुपए है, इसलिए हम रुपए वाले कॉलम में दस और पैसे वाले कॉलम में शून्य शून्य लिखते हैं। पांचवां चरण। पैसे वाले कॉलम में संख्याओं को जोड़ते हैं। शून्य शून्य जमा पचास जमा शून्य शून्य जमा शून्य शून्य को जोड़ते हैं। इनका योग पचास पैसे आता है। अब रुपए वाले कॉलम में संख्याओं को जोड़ते हैं। चार जमा दो जमा पाँच जमा दस। जोड़ने पर कुल योग इक्कीस रुपए प्राप्त होता है। छठवां चरण। अब नई पंक्ति बनाते हैं। प्रति वस्तु मूल्य वाले कॉलम के नीचे इस पंक्ति में कुल योग लिखते हैं। रुपए वाले कॉलम में इक्कीस रुपए लिखते हैं। हमने क्या चर्चा की? रुपयों को परिवर्तित करके तथा बिना परिवर्तित किए जोड़ना। रुपयों को परिवर्तित करके तथा बिना परिवर्तित किए घटाना और बिल बनाना।